Hello, good evening everybody. Welcome to my channel TheInvisibleTrader. Hope आज लोगों ने ठीक ठाक पैसे बनाए होंगे जिन्होंने लास्ट में बाय लिया होगा ना। तो पहले हम डिस्कस करते हैं कि हमने मार्केट में क्या बोला था, मार्केट ने किया क्या। वैसे लाइव में मैं एक चार्ट किया तो I was travelling entire day today, और ये पूरा जैकपॉट तो हमने नहीं लिया। देखो <clears throat> मैंने आपको कल क्या बोला था, ये लिख के, ये जो लिखा है ना, ये लाइव में लिख के दिया है मैंने चैनल में कि फ्लैग हमारा पाँच मिनट पहले, पाँच मिनट के अंदर ही ब्रेक किया, फाइव मिनट्स के अंदर। हम लोग क्या, हम लोग क्या डिस्कस किए थे कि बढ़िया ट्रेड हमारा कैसे होगा कि ये रिटेस्ट करेगा इस लेवल के आसपास, तो ये ट्रेंड लाइन को रिटेस्ट करेगा और फिर ऐसे जाएगा, काटेगा सिक्स फिफ्टी सेवन हंड्रेड, यही लेवल था ना लास्ट वाला, सेवन हंड्रेड टेन ट्वेल्व के आसपास। ये मार्केट यहाँ तक आ जाएगा। मार्केट आया तो वहां से वहां तक, लेकिन <laughs> बॉटम से आया, ठीक है। तो एनीवे, और मैंने क्या बोला था आपको, अगर आज, आज जो लेवल थी वो लेवल यहाँ पे थी, जो मैंने यहाँ पे रेड रेड बनाया है ना, लेवल यहाँ पे थी। और मैंने आपको क्या बोला है, बोला था कि मार्केट अगर, ये सिनेरियो हमने डिस्कस किया था कि मार्केट अगर गैप डाउन होता है, ये गैप डाउन का सिनेरियो था, या फिर पहले पाँच मिनट में ऐसे गैप डाउन वाले सिनेरियो बन जाते हैं, ये एक्सप्लिसिटली नहीं बोला था, बट गैप डाउन सिनेरियो जैसे, तो ये रेजिस्टेंस बनेगा, रेजिस्टेंस बना दो बार, मार्केट नीचे आया। ये तो ब्लाइंड बाय था, मैंने क्या बोला था आपको कि मा-, कुछ भी हो जाए मार्केट इसके नीचे नहीं जाने वाला। और ये भी बहुत स्पेसिफिकली बोला था, चलो मॉर्निंग में आप ट्रेड लेना भूल गए और मार्केट अगर ग्यारह बजे के आसपास, ये एग्जैक्टली ग्यारह बजे इलेवन फिफ्टीन का कैंडल है, आप वीडियो उठा के देखना, मैंने ग्यारह बजे का ही टाइम दिया था, मैंने बोला था ग्यारह बजे के आसपास, क्योंकि I didn't know कि दस बजे तक सेल होगा या ग्यारह बजे तक सेल होगा, right, that's what I said in the video. But हमारा ट्रेड प्लान यही था कि बॉटम में मिलेगा तो बाय करेंगे, नहीं तो ये लेवल जब काट के ऊपर जाएगा तो हम बाय करेंगे। टारगेट हमारा सि-, मैंने तो बोला था कि सिक्स फिफ्टी आएगा ही आएगा, मोटा मोटा सेवन हंड्रेड का इतना गारंटी नहीं था, ठीक है। <clears throat> तो ये बॉटम से आपके बाइंग बनती थी, अगर आपको याद होगा मेरी बाइंग यहाँ पे थी, इलेवन फिफ्टी सेवन का मेरा बाइंग था, ये वाला ग्रीन कैंडल पे, सॉरी ये ट्वेल्व वाला, ये वाला रेड कैंडल पे, क्योंकि मार्केट जब यहाँ से ऊपर जाके रिट्रेस किया ना, मैंने मार्केट में घुसा मैं, मेरा वैसे फिन निफ्टी पी सेल था आइडियली। मैं आपको इसलिए डिटेल में बता रहा हूँ कि आप साइकोलॉजी समझो कि हम प्लान क्या करते हैं और उसके बेसिस पे हम ट्रेड कैसे लेते हैं, ठीक है। अब क्या मुझे मार्केट पूरा दिन भर नहीं दिख रहा था क्या? पूरा दिन भर ग्यारह बजे तक मेरे को मार्केट दिख रहा था। What is the reason I did not make a trade? क्योंकि मुझे पता था कि ये एक बार यहाँ पे रेजिस्टेंस देगा, सो दोबारा नहीं देता अलग बात है। दोबारा अगर मार्केट ऊपर काट के जाता तो मैं बाई वन बाई लेता ऑब्वियसली, ठीक है, बट मार्केट ने काटा नहीं।
नीचे आया, ये ब्लाइंड बाई है, ब्लाइंड बाई में हमने, मैं छूट गया था एक्चुअली, ये कैंडल फटाफट कर दिया था, तो मैं बोला दो तीन रेड कैंडल बनने दो फिर अपन एक बार मार्केट में घुसेंगे, ठीक है, क्योंकि ये बाई का टॉप जोन था, तो एक हल्का सा एक दो रेड कैंडल बनने की चांसेस थी जो मार्केट ने बनाया भी। तो हम यहाँ पे घुसे, ये कैंडल में हम घुसे मार्केट में। <clears throat> और जब मार्केट यहाँ पे था तब भी मैंने, तब एक्चुअली मैंने ये चार्ट बनाया और मैंने बोला अभी भी मेरा व्यू स्ट्रॉन्ग है कि मार्केट इस बाई जोन के नीचे नहीं जाएगा। जब मैंने ये बोल दिया तो मार्केट में आपको अगर ट्रेड में रहना है तो बाई साइड रहना है। मार्केट ने ये लेवल काटा, देखो यहाँ तक लेके आया, सिक्स फिफ्टी लेके आया, सेवन हंड्रेड लेके आया, तीनों टारगेट देके गया आज Bank Nifty. ओके, ये लकी ट्रेड है ऑब्वियसली। वैसे हम लोगों ने यहाँ तक लिया था, ये फाइव फिफ्टी तक। द रीजन क्योंकि मैं फिर Nifty में था, ओके, क्योंकि मैं एक्सपायरी गेम में सेल करके बैठा हुआ था। वैसे मेरी ट्रेलिंग कट गई अलग बात है, बट और ज़्यादा पैसे बन सकते थे, सेवनटीन थाउजेंड बने, थर्टी फोर थाउजेंड बन सकते थे मेरे आइडियली, क्योंकि वो जीरो हो गया <clears throat> है ना। बट Bank Nifty वाले जिन्होंने पकड़ा होगा उनको आइडियली रुकना चाहिए था, क्योंकि वो एक्सपायरी गेम नहीं खेल रहे थे। आप आपको पाँच मिनट में अगर देखो कि एक भी सिंगल कैंडल पाँच मिनट का रेड नहीं बना है टिल सेवन हंड्रेड थर्टी, एक भी कैंडल, ठीक है। तो आपको ये लेवल काटने के बाद तो आपको रहना चाहिए था, ठीक है। That is how you should have trade. मैंने Bank Nifty नहीं किया था ट्रैवलिंग के वजह से, so I could not hold. फिर भी मैंने फिफ्टी परसेंट तो पकड़ा। Bank Nifty का अगर आप मूव देखो थ्री हंड्रेड से फाइव फिफ्टी, टू हंड्रेड फिफ्टी पॉइंट के आसपास का मैंने बाइंग पकड़ा, और मार्केट यहाँ से अगर देखोगे सौ पॉइंट ही ऊपर गया। क्लोजिंग अगर आप लोगे sir hundred point move just upside, ठीक है, वो हमने मिस किया। समझ में आया? इतना देखो ज्ञान देने का रीजन बहुत सिंपल है कि मैंने वीडियो में भी बोला था कल रात को, आज मॉर्निंग में मैंने ये चार्ट गोल गोल ये सब बना के दिया भी कि भाई मार्केट ऐसे ट्रेड करेगा, ठीक है, सेलिंग करना नहीं है। हालांकि बाइंग में कितना कितनों ने रखा कितनों ने नहीं रखा वो तो भगवान की मर्जी है, किसको पैसा मिलेगा नहीं मिलेगा, ठीक है। <clears throat> ओके, ज़्यादा ज्ञान की बात होगी। Nifty का थोड़ा फास्ट कर देते। देखो Nifty में हमने ये बनाया था ट्रेंड लाइन, और हमने बोला था कि मार्केट यहाँ पे ट्रेंड लाइन रिटेस्ट करके ऊपर जाएगा तो हम टारगेट टारगेट लेके जाएंगे। ये टारगेट भी था वैसे तो, बट मार्केट ने रिटेस्ट नहीं किया। देखो दस बजे पहले बोला था पहला एक घंटे का चांसेस है कि मार्केट रेट बने, उसके बाद ही आपको उठाना था। ये डबल बॉटम से आप उठा सकते हो, हालांकि हमारा लेवल थोड़ा नीचे था, डबल बॉटम से आप उठाते। देखो यहाँ पे गया, जैसे ही गया ऊपर ट्रेंड लाइन के ऊपर रिटेस्ट किया, फिर से ऊपर गया, ठीक है। तो पावर तो थी ट्रेंड लाइन में, no doubt. The only thing is कि ये पहले पांच मिनट में ये पावर इसने खत्म कर दिया। See when the trend line is broken and the Bank Nifty का flag is broken in the first five minutes, वहीं पे आपको साइन आ गया था मार्केट एटलीस्ट एक डेढ़ घंटा तक ऊपर नहीं जाएगा। अगर जाता काटता तो हम घुसते मार्केट में, काटा ही नहीं तो घुसने का नहीं है, सिंपल, ठीक है।
ओके, आज का ज्ञान समाप्त। कल का ज्ञान के लिए, सॉरी कल के ट्रेडिंग के लिए देखो निफ्टी जो है ना, अभी रिलायंस को अगर हम देखेंगे 3020 के आसपास है। आपको याद है 3020 का टारगेट मैंने दिया था एक हफ्ते पहले, पिछले एक हफ्ते से उसी में घूम रहा है। 3000 में ही हमने काटा था, 20 पॉइंट का वेट नहीं किया था रिलायंस का। रिलायंस का भी टाइम आएगा, थोड़ा रुक जाओ, अभी नहीं, नेक्स्ट वीक भी मत लेना रिलायंस, ठीक है। कल परसों थोड़ा बहुत दे देगा तो दे देगा, बट नेक्स्ट वीक के बाद हम देखेंगे रिलायंस को, ठीक है, ओके, अभी नहीं। तो देखो निफ्टी में क्या है, निफ्टी में मैंने जैसे बोला ग्रुप में, अभी भी इसमें पोटेंशियल है कि मार्केट ऊपर तक जाए, है ना। ग्रुप में तो मैंने बोल दिया कि मार्केट 25,600 तक आ जाएगा, ये जो सेकंड टारगेट है वहां तक शायद ना आए, बट मुझे जो लगता है कि मार्केट को एक बार 25,450, 25,500 का राउंड लेवल एक बार आना चाहिए, वो भी टिल थर्सडे, ठीक है। अब देखो कल क्या होगा नहीं होगा, अब तो कल का बताता हूँ। कल मुझे ऐसा लग रहा है, स्पेशली bank nifty, निफ्टी का पता नहीं, ठीक है, इस तरह का एक पैटर्न bank nifty कल बना सकता है, ठीक है। अगर bank nifty ने ये पैटर्न कल बनाया तो समझ लेना थर्सडे निफ्टी सी जैकपॉट देगा आप, ऐसा निफ्टी सी जैकपॉट देगा। तो कल निफ्टी का क्या होगा I don't know, मैं लेवल दे रहा हूँ वैसे तो, ठीक है, बट bank nifty में इस तरह का पैटर्न बन रहा है। बट bank nifty में अगर if the bank Nifty makes a pattern like that, then Nifty Thursday is going to have a fantastic expiry. That's my uh, reading. Let's see. Okay, levels आपको क्या बनाने, ये gap fill level, blind buy, ये स्विंग मोस्टली बाय, ठीक है। मैं बता दूं आपको कैसे करना है। This is our pivot I think, yeah, and this is the swing जो यस्टरडे का स्विंग है, मंडे का, and this is the level where Nifty can stay, मतलब इसके ऊपर शायद नहीं जाए। हमेशा देखो मैं जब भी अपर साइड का लेवल देता हूँ वो ऑलमोस्ट गारंटेड होता है कि इसके ऊपर मार्केट नहीं जाएगा, अगर जाता है तो भी मार्केट नीचे गिरता है, ठीक है। निफ्टी में भी सिनारियो कल वही है कि मार्केट अगर ऊपर जाता है, यहाँ तक पहुंचता है दो बजे के आसपास, टू ओ क्लॉक के बाद मैंने बोला है मार्केट में बाय में नहीं रहना है, जो भी बाइंग आपको करनी है buy on dips two o'clock तक करना है। टू ओ क्लॉक का हम एक झटका कैंडल देख सकते हैं till three thirty in fact bank Nifty में, इसलिए मैंने आज ग्रुप में बोला कि bank nifty में दोनों साइड जैकपॉट मिल सकती है, because the movement in bank Nifty is actually both side move and good amount of move. थकेला मूव नहीं दिख रहा है, अभी देखते हैं विक्स कितना है, बट astro के हिसाब से थकेला मूव तो नहीं दिख रहा है। अब फोर्टीन है, थोड़ा और चाहिए, बढ़ा दे, बढ़ा देते हैं कल, ठीक है।
अगर वो सिनेरियो Bank Nifty में होता है तो Nifty इस पॉइंट से गिरेगा, ठीक है ना। The only thing that you need to make sure कि दो बजे के आसपास one forty five at least one forty five to two o'clock तक Nifty जहां तक पहुंच, अगर जैसे फॉर एग्जांपल ग्यारह बजे तक यहाँ पे पहुंच गया, वैसे नहीं जाएगा क्योंकि ग्लोबल मार्केट तो अभी डूब गया है, तो गैप अप तो मुझे थोड़ा रेयर लग रहा है, गैप डाउन ही होगा, ऊपर जाता है। So any level above this, bank Nifty जैसे ही दो बजे गिरना चालू करेगा, Nifty भी गिरना चालू करेगा। प्रिफरेबल लेवल इज दिस, ठीक है। The only reason I am telling so much of sentences here, क्योंकि कुछ लोग इसको गारंटेड लेवल में इसके मिलके ब्लाइंड सेल कर देंगे। आपको ब्लाइंड सेल नहीं करना है, आइदर Bank Nifty लेवल पे आएगा, Bank Nifty का मैं लेवल देता हूँ, या फिर टाइमिंग आपका दो बजा होगा तब जाके इस लेवल पे आप सेल कर सकते हो, नहीं तो आप वेट करोगे, ठीक है। ओके, देखो प्रीफरेबल ट्रेड कल का मैं बताता हूँ, क्योंकि कल वोलेटाइल मार्केट है, ठीक है। प्रीफरेबल ट्रेड हमारा है कि मार्केट गैप डाउन करे। अब यहाँ पे करे, इसके नीचे करे, कोई फर्क नहीं पड़ता। नीचे किया तो बढ़िया बात है, काटने दो इसको, जैसे ही ट्रेंड लाइन काटेगा हम इसको बाय में उठा लेंगे। अब दो बजे तक जितना तक आया, देखो दो बजे तक यहाँ तक भी आ सकता है, यहाँ तक भी आ सकता है, राइट। दैट मीन्स 330, 370, दोनों में से कुछ भी आएगा, but two o'clock whatever it comes till two o'clock, उसके बाद टू ओ क्लॉक से आप सेल करोगे। ऑलमोस्ट सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट का नेगेशन कल होना चाहिए। Bank Nifty खींच देगा unless Reliance does magic. Nifty में एटलीस्ट सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट का फॉल होना चाहिए। So the fall that we would look at is this 370 to 270, 100 point का फॉल, अच्छा खासा फॉल है, बाइंग भी अच्छा खासा है, फॉल भी अच्छा खासा है, देखते होता है कि नहीं है। VIX, the only thing is VIX is not supported, ठीक है ना। मार्केट अगर नीचे आता है, ब्लाइंड वे आपका गैप फिल लेवल में है, बड़ा गैप डाउन अगर हो जाता है, गैप फिल हो या ओआरबी पे ले लो, ओआरबी पे ले रहे हो तो यहाँ तक खींचोगे आप, पिवट है 280 तक, 280 से ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ तक खींचोगे, फिर यहाँ से आप एक सेल यहाँ तक ले सकते हो। लेवल टू लेवल, सेल में दो लेवल लेना है, बाई में भी दो लेवल लेना है, इनफैक्ट बाई में तीन आप ले सकते हो, ठीक है। लेवल सबको याद है, गैप फिल लेवल, ये स्विंग लेवल, मंडे का हाई 370, ठीक है। These are the four levels, five levels in Nifty. ये पिवट है which is around 282। Clear everybody? Okay ना देखो ये पैटर्न, ये पैटर्न ने टारगेट तो दिया, बट थोड़ा हार्ट अटैक देके <laughs> टारगेट दिया, क्योंकि इसका टारगेट 700 ही था। <clears throat> ओके नाउ कल हमने एक चीज और बोली थी, है ना, रेक्टेंगल पैटर्न का टारगेट ऐसा ऐसा कुछ बनाया था ना हमने, मैंने ये डिलीट कर दिया है। ऐसा एक रेक्टेंगल पैटर्न हमने बना के इसका 1100 पॉइंट का आसपास का कुछ टारगेट हमने लिया था, if I am not wrong.
नहीं सॉरी 500 पॉइंट्स, 450 टू 500 पॉइंट्स। इसके बेसिस में हमारा जो टारगेट आ रहा था वो सेकंड टारगेट आ रहा था, यस ये वाला 450। तो ये जो है पॉइंट ना, ये सेकंड रेजिस्टेंस है Bank Nifty का ये हफ्ते का, दिस वीक। ओके, रेक्टेंगल का टारगेट भी हमारा बिल्कुल इसी लेवल पे बैठता है। कल मेरा सेल जोन भी यहाँ पे है। कल अपना जो डेली का जो चैनल है, ये, ये जो चैनल हम लेके आ रहे हैं पीछे से, है ना, आपको दिख रहा होगा, 15 मिनट में करता हूँ एक बार दिखेगा। ये जो चैनल आपको दिख रहा है, ये चैनल को पहली बार कल ये टच करेगा after breaking it on twenty fifth of August. तो ऑलमोस्ट वन मंथ, वन मंथ के बाद मार्केट ये चैनल को बॉटम को टच करेगा। तो वेरी वेरी हाई चांसेस कल जो हम Astro में प्रेडिक्ट कर रहे हैं कि सेकेंड हाफ में मार्केट सेल है, वो सेल यहीं से आना चाहिए, है ना। ये लेवल एक ऊपर मैंने बनाया है जो रेजिस्टेंस 3 और 2 का बीच का लेवल है, 52,000 का राउंड लेवल। हमारा टारगेट का क्या था वीकली का, 51,900, यही सेकंड टारगेट। इसके ऊपर rest is bonus. That means आपको ट्रेड कैसे करना है, ये पावर देखो है, ये पावरफुल लेवल, पावरफुल लेवल है, पावरफुल जोन है, ट्रेंड लाइन है, सब कुछ है, तो इतना आसानी से काटेगा नहीं। तो मेरा स्ट्रॉन्ग बिलीव ये है कि 51,900 के ऊपर कल मार्केट शायद ना जाए, ठीक है, शायद ना जाए। अभी 650 में क्लोज हुआ है, अनदर 250 पॉइंट्स, ठीक है, शायद इसके ऊपर ना जाए। बट एक चीज खाली आपको याद रखना है, Astro की टाइमिंग 2 बजे तक हमारी बाइंग है। अगर ये चला गया 2 बजे तक तो 52,000 का राउंड लेवल भी टच करता है, कर सकता है। ज्यादा नहीं है, 100 पॉइंट है, यहाँ से तो 100% गिरेगा राउंड लेवल से। हालांकि मुझे वो चाहिए नहीं क्योंकि मुझे वो थोड़ा सा कंफ्यूजिंग लगेगा। दैट मीन्स आपकी ट्रेड कैसी, प्रिफरेबल ट्रेड आपकी कैसी बननी चाहिए। प्रिफरेबल ट्रेड आपकी बनेगी कि मार्केट गैप डाउन करे, ग्लोबल भी रेड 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 सा है, मार्केट गैप डाउन करे, ज्यादा नहीं हल्का सा। ये लेवल कट नहीं करना चाहिए, ये जो स्विंग है। The reason, the reason is very simple कि ये रेक्टेंगल का अभी ब्रेकआउट दिया है तो अपर स्विंग को कट नहीं करना चाहिए आइडियली, तभी जाके एक स्ट्रांग बाई हमें बन सकती है। तो या तो गैप डाउन कर दे ऐसे और बाय दे दे, खींच दो, यहाँ तक ही खींचना है। 51,900 प्रॉपर 900 में अगर 130 145 के बाद मिला या फिर रेड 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 कैंडल तो 100% बनाएगा, ये गिरेगा कि नहीं गिरेगा और टाइमिंग के ऊपर है। तो ये एटलीस्ट हमें यहाँ तक लेके आना, एटलीस्ट 900 टू 650। हाँ, ये रेजिस्टेंस टू रेजिस्टेंस, ये रेजिस्टेंस के बाद सपोर्ट बन जाएगा, है ना। तो 250 पॉइंट का फॉल हमें मिनिमम देना है।
ठीक है, इसके नीचे भी हो सकता है, दैट इज बोनस। ये प्रिफरेबल ट्रेड है, ये स्विंग कटना नहीं चाहिए, या फिर बड़ा गैप डाउन मार्केट अगर किया तो ये स्विंग को पहला दस पंद्रह मिनट में कट कर देना चाहिए। So the scenario still remains same, ज्यादा से ज्यादा पूरा नेगेट कर दो, कोई फर्क नहीं पड़ता, बट यहाँ तक आएगा तो रुकेगा, हंड्रेड परसेंट रुकेगा, रुकना चाहिए, नहीं तो ये फर्स्ट स्विंग में रुकेगा, ठीक है, अगर ऊपर से गिर रहा है, ठीक है। ये नाइन हंड्रेड और फिफ्टी टू थाउजेंड का लेवल का फंडा समझ में आ गया ना जो बता रहा हूँ। थोड़ा सा वो जोन कॉम्प्लेक्स है, बट मेरा पर्सनल चॉइस ये है कि फिफ्टी वन थाउजेंड नाइन हंड्रेड के ऊपर मार्केट ना जाए। ये तभी पॉसिबल है जब मार्केट गैप डाउन करे। मार्केट गैप अप कर दिया तो शायद फिफ्टी टू थाउजेंड तक भी चला जाए, ठीक है ना, तो वहां से तो सेल ही है। नाउ देखो, मार्केट अगर बड़ा गैप डाउन करता है, बड़ा गैप डाउन मतलब any gap down level below this, मतलब फाइव फिफ्टी के नीचे अगर गैप डाउन करता है तो सिर्फ ओआरबी खेलना है आपको। ओआरबी दो सिनेरियो में होगा, ये लेवल काट देगा मॉर्निंग में दस मिनट के अंदर, आराम से बाय में बैठ जाना, यहाँ तक टारगेट। नीचे डीप मारा, चीट किया, कोई फर्क नहीं पड़ता, आराम से वेट करना, डे हाई काटेगा, डे हाई काटेगा तो आपको खींचना है और यहीं तक खींचना, फिफ्टी वन थाउजेंड नाइन हंड्रेड तक खींचना है, क्योंकि बाइंग अच्छा खासा है, ऐसा हल्का सा बाइंग है नहीं, मोमेंटम वाली बाइंग है। इस तरह की बाइंग भी आप देख सकते हो। और फिर यहाँ पहुंचा, फिर सेल कर देना है, सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट का रिट्रेसमेंट। समझ में आया? ठीक है, अगर ये हो गया तो इम्पोर्टेंट थिंग, शायद मैं कल वीडियो बना पाऊँ नहीं बना पाऊँ, अगर ये सिनारियो हो गया तो निफ्टी थर्सडे को सी जैकपॉट मिलेगा आपको, ठीक है, उसको देख लेंगे होता है कि नहीं होता है। इसी व्यू के साथ ट्रेड करेंगे। वो वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। Thank you very much, good night, जय माता दी।